वेलकम तो जेके टॉपर्स अकैडवी लेटेस्ट जॉब सब्टेट आप स्टूडेंस के लिए लेके आ चुके हैं यहाँ पर काफी सारे बच्चे जो है यहाँ पर कमेंट कर रहे थे कि RBI की जो वाकेंसी है वो ओनलाइन फर्म कब से होंगे ठीक है इस वक्त जो है हम इसकी ऑफिशल साइट पे हैं RBI की जैसे ही आप इसको क्लिक करते हो यहाँ पर आपको दिखाया गया कि Recruitment for the Post of Assistant के लिए पोस्ट है देन हम इसको क्लिक करेंगे आपके पास जो है पूरी डिटेल यहाँ पर देखने को मिलेगी जैसे कि यहाँ पर इन्होंने बताया है कि साड़े चार सो जो है पोस्ट बताई गी है Assistant की ठीक है और इसमें Mode of Application आप यहाँ पर देख सकते हैं और Important Date कब से जो है Online यहाँ पर हो चुके हैं 13 September से Form Online हो चुके हैं और October की चार तारीख को जो है यहाँ पर इसकी Last Date है ठीक है और यहाँ पर अगर आपको यह Form Apply करना है 8082 874110 पर हमें WhatsApp कीजेगा Form यहाँ पर आपका हम जो है फिलप करके देदेंगे ठीक है और यहाँ पर आपको बताएंगे कि Online इसमें मतलब आपका Selection किस तरह से रहेगा सबसे पाहले जो आपकी Selection है इसमें आपका Preliminary Test होगा ठीक है जो कि इन्होंने Tentative यहाँ पर Date दी गी है फिर आपका Online Main Test है उसकी भी Tentative जो है इन्होंने यहाँ पर Date Out की गी है ठीक है और उसके बाद जो है यहाँ पर आपका Interview लेंगे यहाँ फिर आपका एक Language Test होता है यानि कि इस Language को आपकी जो Officially Language है जो आपकी उसका एक Test रहता है ठीक है अब यहाँ पर आपको बताएंगे देखी आपको State-wise जो है आपको Vacancy देखने को मिलेगी और Category-wise भी आपको यहाँ पर Vacancy देखने को मिल रही है ठीक है तो जल्दी से आपको Form Apply करना है तो Apply कर लीजेगा ठीक है यह आपको PDF हम Provide करेंगे हमारे Telegram चैनल पर Telegram का Link जो है वो मिल जाएगा description box में वहाँ पर जाके जो है आप इस form को जो इस PDF को जो है अच्छे से Read कर सकते हैं ठीक है next बात करेंगी और इस PDF में क्या बताया है अगर कोई candidate जो है person with benchmark disability है तो वो भी apply कर सकता है इस form को इस तरह से नहीं है कि apply नहीं कर सकता है वो भी apply कर सकता है ठीक है और यहाँ पर आपको guidelines दे हैं कुछ वो आप रीट कर दीजेगा अगर हम रीट करेंगे तो video जो है वो काफी भी apply कर सकते हैं ठीक है बाकी भी states के हैं वो भी apply कर सकते हैं ठीक है वो मैंने आपको बता दिया है बाकी इसमें बात की जाए age तो age जो है यानि कि 20 से age start की गई है और 28 तक जो है for general category की 28 तक last age होनी चाहिए और यहाँ पर SCST, OVC, PWBD को एक सर्विसमेन को अगर कोई widow, divorce, woman है उनके लिए भी यहाँ पर age relaxation दी गई है पर government tool के हिसाब से ठीक है यहाँ पर SCST को 5 साल की है यानि कि total 33 तक apply कर सकते हैं OVC 31 तक है और PWD को 13 साल की जो है इनोंने अगर general EWS category में आते हैं PWD, BD तो उसको 10 साल की छूट है OVC वालों को 13 साल की है और SCST वालों को 15 साल की है अच्छी खासी जो है यहाँ पर आपको इस दीगी है आप इस form को apply कर सकते हैं ठीक है बाकी अगर बात की जाए यहाँ पर यह तो CGP score आगए यहाँ पर exam जो है scheme of selection यह हम main point यहाँ पर बात करेंगे ठीक है preliminary में आपका किस तरह से syllabus रहने वाला है यह आप देख सकते हैं total यहाँ पर बताया गया है क्या क्या आने वाला है और mains में आपको यहाँ पर क्या क्या आएगा यह भी आपको बताया गया है यहाँ पर ठीक है यह अच्छे से check कर लीजिएगा और बाकी यहाँ पर जो है next आपका जो है third point जो है वो language professional test होगा जो आपकी official local language है उसका test रहेगा ठीक है पर पहले pre होगा फिर main होगा उसके salary रहने वाली है ठीक है और बाकी pre examination training जो है SC ST OBC यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है और बाकी आपको apply करना है जल्दी से हमें contact कर लीजिए फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही था और एक और update देते चलते हैं यहाँ पर की SSC Delhi Police Constable के यहाँ पर form लग रहे हैं जो की 12th base प आप होने चाहिए ठीक है यानि कि graduate होने चाहिए तब भी जो है आप इस form को apply कर पाऊगे और SSC Delhi Police Constable की qualification की बात की जाए तो उसमें only आपको 12th मांगी गई है ठीक है फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही रखेंगे मिलते हैं को नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट साथ बाइ बाइ स्टुडेंट्स टेक केर